We are live now. तो आज हम इस करंट अफेयर के session में करने वाले हैं 19 March top 10 current affair और साथ ही हिस्ट्री का डोज 12। तो जल्दी से एक बार सब लोग जुड़ जाइए। सबको गुड मॉर्निंग, सबको सुप्रभात। जितने लोग जुड़ चुके हैं सब लोग एक बार शेयर कर दो जितना ज़्यादा हो सके और लाइक भी कर दीजिए ताकि हम session को आगे बढ़ा सके। तो जल्दी से आप लोग एक बार session को शेयर कर दें, लाइक कर दें, तो session को हम आगे बढ़ाएंगे। जल्दी session को शेयर कर दीजिए आप लोग, तो session को हम आगे बढ़ाते हैं। सब लोग लाइक जरूर कर दें। सबको गुड मॉर्निंग, जो भी जुड़ चुके हैं सबको गुड मॉर्निंग। हम एक मिनट में session को स्टार्ट करेंगे, एक मिनट बाद। तब तक जितने लोग जुड़ सकते हैं जुड़ जाएं। ओके, अब स्टार्ट किया जाए आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के साथ। तो आज का पहला current affair, recently which country has signed a framework agreement to join the International Solar Alliance? अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में शामिल होने के लिए एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है उस पर साइन कर दिया है। किस कंट्री ने किया है और वह जल्दी ही वो अब इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल हो जाएगा, ये आपको बताना है। इस सवाल का उत्तर क्या होने वाला है। ऑप्शन आपके सामने है, इटली, जर्मनी, पाकिस्तान और बांग्लादेश। जल्दी से बताना इस सवाल का उत्तर क्या होगा। बहुत ही इजी सवाल, मैंने ऑलरेडी इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में बताया था। तो पहले ये बताइए कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ है, इसकी स्थापना कब हुई थी, ये आपको बताना है पहले।
बांग्लादेश गलत, गलत, बांग्लादेश नहीं होगा। आप देखिए पहला बताएंगे आपको इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में, ठीक है। मैं लिखने वाला हूँ जो उसी को समझिएगा। ये जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, ओके, इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, अगर हम बात करेंगे 2015 में इसकी स्थापना हुई थी 2015 में, और कहाँ हुई थी तो लंदन के अंदर, यूके। फ्रांस और इंडिया मिलके किया था, फ्रांस और इंडिया ने मिलके किया था। इंडिया की तरफ से नरेंद्र मोदी और फ्रांस की तरफ से, ओके, ये दोनों मिलके इन्होंने इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना किया, ओके। और अगर हम बात करेंगे इंटरनेशनल सोलर अलायंस की, अगर हम बात करेंगे तो ये उन कंट्रियों के लिए, सनशाइन कंट्री के लिए, इसमें कौन-कौन शामिल हो सकते हैं? सनशाइन कंट्री, जो कंट्री 23 डिग्री साउथ एंड सॉरी नॉर्थ ऊपर नॉर्थ 23 डिग्री साउथ, इसके बीच में कर्क रेखा tropic of Cancer and tropic of Capricorn के बीच में जितने भी कंट्री आते हैं उस सारे इन, इनको बोला था सनशाइन कंट्री, क्योंकि यहाँ पे जो सोलर कहने का सौर जो सूर्य का जो प्रकाश है यहाँ पे ज़्यादा पड़ता है, ठीक है। तो इसको इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अंदर ये शामिल हो सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अगर हम बात करेंगे कि इसमें अभी अगर हम बात करेंगे तो 121 मेंबर ऑफ यूएन, 121 मेंबर है यूएन के इसमें शामिल हैं, ओके, इससे 121 मेंबर यूएन के शामिल हैं। और हाल ही में अगर हम बात करेंगे ये जर्मनी ने, जर्मनी ने साइन किया है, ये ध्यान रखिएगा, एक फ्रेम एग्रीमेंट है। फ्रेम एग्रीमेंट साइन करते ही ये इसका फ्रेम एग्रीमेंट का एक सदस्य बन जाता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, ये आपको पता होना चाहिए। लेकिन ये 121 मेंबर है, इसमें से कुछ है जो फ्रेम एग्रीमेंट में साइन अभी तक नहीं किए हैं, लेकिन वो मेंबर में होंगे, लेकिन वो आपका समझ सकते हैं कि वो फ्रेम एग्रीमेंट के मेंबर नहीं होंगे, ठीक है। Good morning Roshan, Shweta, good morning सबको, गुड मॉर्निंग। ओके चलिए देखिए अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा। Italian Republic sign a framework agreement ISA following the amendment made to framework agreement of the ISA, ठीक है, जो 8 जनवरी 2021 से ये लिखा गया, ठीक है। कह रहा है कि इसमें एम्बेसडर जो थे, एम्बेसडर इटली के विनसेंजो डी ल्यूका, इन्होंने साइन किया है। और अगर हम बात कर लेते हैं कि हर्षवर्धन श्रृंगला जो अभी फॉरेन सेक्रेटरी ऑफ इंडिया हैं, हर्षवर्धन श्रृंगला, उन्होंने इटली के मेंबर से मिला 17 March 2021 को, और उस मीटिंग में इंडिया सेक्रेटरी ने वेलकम किया इटली को सेल इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल। इस देखिए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा। मैंने कल ही बताया था कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस के नए डायरेक्टर कौन बने हैं, प्रेसिडेंट कौन बने, मैंने कल ही बताया था इसका, तो उसको आपको कमेंट करके बताना है कौन बने। ओके, देखिए अब ये बता दिया है। ओके, चलिए हम अब देख लेते हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में। ओके, ये एक इंडिया का इनिशिएटिव है जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस के द्वारा 30 नवंबर 2015 को Paris France, sorry in Paris France on the side line of the conference of the party. देखिए कोप 21 में जो फ्रांस में हुआ था, कोप 21 जो फ्रांस में हुआ था, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का सम्मेलन आयोजित आयोजन हुआ था, इसके अंदर ही चीज़ का लिया गया था कि हम इस चीज़ का इंटरनेशनल सोलर अलायंस का एक स्थापना करेंगे और लंदन में इसका स्थापना हुआ था। इसका काम है कि जो सोलर एनर्जी को स्केलिंग अप करने में, सोलर एनर्जी को जो प्राप्त करने में जो कॉमन चैलेंजेस होंगे उनको कलेक्टिवली एड्रेस किया जाएगा और इनके अंदर जितने मेंबर कंट्री है, अभी तक 87 कंट्री है ने इस फ्रेमवर्क एग्रीमेंट को साइन कर दिया है। 87 कंट्री, मैंने बोला था क्या 121 मेंबर है, लेकिन 87 कंट्री अभी तक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट पे साइन किया है। और देख सकते हो कि निकारागुआ, निकारागुआ है जो 87 सबसे लास्ट कंट्री जो साइन किया कौन है, निकारागुआ। अब कौन बन गया, जर्मनी। अब कौन बन जाएगा, जर्मनी। ओके, तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में इतना आपको पता रखना जरूरी था। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। और इसके, हाँ, इसके डायरेक्टर जनरल मैं लिखता हूँ, इंटरनेशनल सोलर अलायंस के डायरेक्टर जनरल डीजी कौन है, ओके, अजय माथुर, मैं कल ही बताया था कौन है, अजय माथुर इनके डीजी है, डायरेक्टर जनरल। चलते हैं आगे। Indian Railway has successfully connected the two end of main arch of Chenab. तो वो चेनाब ब्रिज बनने वाला है, चेनाब पे ब्रिज बनने वाला चेनाब नदी के ऊपर। आप समझ सकते हो कि दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज है चेनाब ब्रिज। ये किसके द्वारा बनाया जा रहा है आपको ये बताना है, और जल्दी से इस सवाल का उत्तर क्या होगा। भारत रेलवे ने चेनाब पुल, विश्व के सबसे ऊंचे पुल के मुख्य छोर के, यह क्या हुआ, काम क्या हुआ कि जो इस तरह से बनने वाला है, इस तरह जो आर्क बनने वाला है, इसको जोड़ दिया गया, मतलब इस इन, इस इंड को इस इंड से पूरा कनेक्ट कर दिया गया सक्सेसफुली, इसलिए न्यूज में है। तो बताना है कि ये कहाँ किसके द्वारा बनाया जा रहा है। आपके सामने ऑप्शन है कोंकण रेलवे, L N T, Malabar railway, आपको ये बताना है। तो ये बनाया जा रहा है, आपका उत्तर होना चाहिए Konkan railway corporation limited. Konkan railway corporation limited के द्वारा इसकी कहने का मतलब इस, ये इसका बनने का काम हो रहा है, ठीक है। Indian railway has successfully connected two end of the main arc of Chenab bridge, ठीक है। इसने दोनों एंड को, दोनों छोरों को जोड़ दिया है। आप देख सकते हो किस तरह का ब्रिज है। पहले हम इसके बारे में सुन लेते हैं। कोंकण रेलवे अगर बात करेंगे तो 12,000 करोड़ रुपया लागत से ये बनने वाला है, अभी बन रहा है, ठीक है। तो ये 2021 तक के लास्ट तक के इसको बन जा, बन के तैयार हो जाना है। ये ब्रिज की लंबाई 1.31 किलोमीटर है, ठीक है। और ये चेनाब नदी पर बनने वाली है, जो 35 metre high than the Eiffel Tower in Paris. समझ रहे हैं बात को? इफिल टावर जो पेरिस का, उससे भी ऊंचा ये बनेगा। और ये ब्रिज कनेक्ट करेगा कटरा और श्रीनगर को। कटरा जगह है जम्मू कश्मीर के अंदर और श्रीनगर है, इस दोनों जगह को रियासी डिस्ट्रिक्ट में है, इस दोनों जगह को जोड़ेगा। इस ब्रिज है जो इसमें, ये ब्रिज किस रोड का पार्ट है, तो किस रेल लिंक का, तो एक सौ ग्यारह किलोमीटर का उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक बन रहा है, उसका ही पार्ट है। ये उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। ये तीन agency Ircon, KRCL and Northern Railway with extensive experience in the construction of railway line involved. देखिए अब जो रेलवे लाइन बनने वाला है उसमें ये सारे कंपनी उपस्थित है, लेकिन इस ब्रिज का निर्माण कर रहा है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड। समझ रहे बात को? कोंकण रेलवे का मैनेजिंग डायरेक्टर सीएमडी कौन है? संजय गुप्ता है, हेडक्वार्टर मुंबई में, ठीक है। ये महत्वपूर्ण नहीं था उतना, लेकिन आपको ध्यान रखना है कौन बना रहा है, कब तक बनेगा, कितना किलोमीटर इसका लंबा है, ठीक है। Good morning Arvind, good morning. देखिए कह रहा है कि recently India commission its ocean surveillance and nuclear missile tracking vessel. हाल ही में इंडिया ने एक ओशन सर्विलेंस मिसाइल के सामने सारे ऑप्शन हैं। इस सवाल का उत्तर क्या होगा आपको कमेंट करके बताना है। इस सवाल का उत्तर मैं देखता हूँ किनका उत्तर आता है सही। जल्दी से बताइए इस सवाल का उत्तर क्या होगा। चलिए सवाल का उत्तर होगा आईएनएस ध्रुव। आईएनएस ध्रुव है जो इंडिया के द्वारा कमीशन किया किया गया है। ये सर्विलेंस है और न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग वेजल। समझ रहे हैं बात को? ये सब चीज़ों को ट्रैक करेगा। अगर हम बात कर लेंगे तो देखिए आईएनएस ध्रुव, इसका कोड नेम क्या है? V C L double A double one seven eight four, V C double N double one sorry double one eight four, ये इसका कोड वर्ड है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, इस I N S, I N S Dhruv का कोड वर्ड है, ठीक है। अगर बात करेंगे तो ये बना कहाँ? हिंदुस्तान, मैंने बोला बना कहाँ, ये मैंने बोला, ठीक है, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड विशाखापट्टनम। किसके द्वारा डेवलप किया गया है, बनाया किसके द्वारा किया गया है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, एन टी आर ओ, इसरो और इंडियन नेवी, इन तीनों के द्वारा मिल के इसको तैयार किया गया है। और ये सारा काम हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड विशाखापट्टनम के अंदर हुआ है, ये चीज़ आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है। हालांकि ये अक्टूबर 2020 में ही इंडियन नेवी में काम कर रहा था, अक्टूबर 2020 से ही स्टार्ट हुआ था, लेकिन कैसे था? सीक्रेट रूप से। कैसे था? सीक्रेट रूप से, लेकिन अब इस चीज़ को एक तरह से सबको पता चल गया, ठीक है। ध्यान रखें, आपको एक ध्यान रखना चाहिए कि यूएसए, फ्रांस, रसिया, चाइना के बाद इंडिया पांचवा ऐसा कंट्री बन जाएगा, फिफ्थ ऐसा कंट्री बन जाएगा कि जो इस तरह का ट्रैकिंग पोत रखता हो, इस तरह का ट्रैकिंग पोत रखने वाला इंडिया बन जाएगा, ठीक है। समझ रहे बातों को, देख लीजिए, ये है V C double triple one eight four, triple one eight four, ये है V C triple one eight four, मैंने वहाँ गलती लिख दिया, कोई बात नहीं, डबल वन लिखा था। आई एन एस ध्रुव, क्या ये आई एन एस ध्रुव इसका नाम, आप देख सकते हो किस तरह से है एकदम, तो बहुत जबरदस्त, इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन आप देख सकते हो। ये आई एन एस ध्रुव को रक्षा डी आर डी ओ ने विकसित किया है, भारतीय नौसेना और एन टी आर ओ ने। यहाँ मैंने सेम चीज लिखा है, ये हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको विकसित किया है और आत्मनिर्भर भारत अभियान पहल के तहत इसको बनाया गया है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। I N S Dhruv active electronically scanned array radars, ये ध्यान रखिएगा, active electronically scanned array radars है, इसके अंदर से ऐसा रडार्स है जो एक तरह से समझ सकते हैं कि रडार के एक क्षेत्र में उसे गेम चेंजर माना जाता है, बहुत ही बेहतरीन रडार इसके अंदर में है। और इस रडार के तहत ये कोई भी देश का उपग्रह जो है उसके स्पेक्ट्रम को स्कैन कर सकता है, इतना ज़्यादा इसमें क्षमता है। अगर कोई देश का उपग्रह है जो हमारे ऊपर निगरानी रख रहा है तो उसको भी ये स्कैन कर सकता है इस रडार के अंदर क्षमता, और इस रडार, ये रडार कहाँ लगा हुआ तो आईएनएस ध्रुव, ठीक है। यहाँ तक जो इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर जितने भी हमारे प्रतिद्वंदी देश हैं उनकी मिसाइलों की क्षमता और रेंज भी बता सकता है ये रडार, ठीक है। ओके, ये देख सकते हो भारत पी फाइव पांच कंट्री बन जाएगा जो अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना और रूस और फ्रांस के बाहर के बाहर एक मध्य देश होगा जो ये क्षमता रखता हो। समझ रहे हैं बातों को? देखिए इंडिया ध्रुव हैज डेवलप, ये, ये सेम चीज यहाँ पे लिखा है, आप चीज़ों को समझ सकते हैं, इंग्लिश में लिखा हुआ, वहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ था। ओके, तो मैं चलता हूँ नेक्स्ट सवाल की। ये आईएनएस ध्रुव का क्या काम रहेगा भाई, कि मॉनिटर करेगा all entry route from the Gulf of Aden to the South China Sea, दक्षिणी चीन सागर से लेके अडान की खाड़ी तक के चीजों को मॉनिटर करेगा। ओके ओके, ये पहले से भी इंडिया कर रहा था ऐसा काम, अलग अलग जैसे बोइंग पी एट से कर रहा था, सबमरीन से कर रहा था, लेकिन ये है इंडियन ओशन को, इंडियन जो ओशन है इसको कैपेबिलिटी है कि ये ज्यादा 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 इंडिया के मॉनिटरी कैपेबिलिटी को बढ़ाएगा ये आईएनएस ध्रुव। और आईएनएस ध्रुव को बोला गया है ECG of the Indian Ocean. ECG आपको पता इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है, जो हृदय को मतलब हार्ट बीट जो हमारा होता है, हृदय का जो ये होता है ईसीजी, इस, इस चीज को मेजर करने में काम आता है, ठीक है, ईसीजी, ठीक है, जो कि प्रॉब्लम हार्ट जो हमारा हृदय जो का जो भी प्रॉब्लम होगा उसको ये बताता है ईसीजी। तो समझ सकते हैं ये भारतीय कह सकते हैं कि आप हिंद महासागर, इंडियन ओशन, हिंद महासागर का इसको ईसीजी बताया गया। ये सारे कोई प्रॉब्लम होगा उस हिंद महासागर के अंदर, इन सारे प्रॉब्लम को बताएगा ईसीजी, ठीक है, ये ध्यान रखेगा। ये सब सरफेस, सरफेस और एरियल तीनों तरह से ऑपरे-, ऑपरेशनल है। ये उप सतह पर भी काम कर सकता है, सतह पर भी काम कर सकता है और हवाई क्षेत्र में भी चीजों को बता सकता है। ये आईएनएस ध्रुव का काम है। Okay, Which state rank first in the distribution of high net worth individual household according to the wealth report 2020 released by Hurun India? Hurun India ने रिलीज किया है वेल्थ रिपोर्ट, और वेल्थ रिपोर्ट के अंदर बताया है कौन सा स्टेट है जहां पर इंडिविजुअल के पास सबसे ज्यादा मतलब पैसा है, एक इंडिविजुअल के पास सबसे ज्यादा पैसा है, वो कौन है टॉप पर, ये बताना है। ये है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के पास ह्यूरन, अगर हम बात करते हैं लिस्ट की, अगर हम थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। ह्यूरन के द्वारा बताया गया कि चार लाख बारह हजार ऐसे लोग हैं जिनके पास डॉलर मिलेनियर, मतलब दस लाख डॉलर, एटलीस्ट आप समझ सकते हैं कि सात करोड़ पैसा, ठीक है, तो सात करोड़ पैसा या दस लाख डॉलर है, ठीक है। कितने लोग, तो चार लाख बारह हजार लोग पूरे इंडिया के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये बता रहा है, बोल रहा है कि कुछ ऐसे ऐसे भी लोग हैं जिनके पास हजार हजार करोड़ की संपत्ति है। और देखो नीचे अगर देख लेते हैं, अगर टॉप टेन स्टेट की बात करते हैं तो सत्तर परसेंट सत्तर परसेंट दस लाख डॉलर वाले महाराष्ट्र में ही है। और वहाँ छप्पन हजार लोग जो हैं जिनका संपत्ति सात करोड़ या तो दस लाख डॉलर बोले ये इतना है महाराष्ट्र के अंदर। उसके बाद उत्तर प्रदेश छत्तीस हजार, Tamil Nadu and Karnataka and after all Gujarat. समझ बात को, महाराष्ट्र, यूपी, तमिलनाडु, कर्नाटका और गुजरात। ये रिपोर्ट 2020 में अगर बात करेंगे तो ये इस बार नया काम किया है, ये नया काम किया है, इस बार न्यू मिडिल क्लास को आइडेंटिफाई किया है कि न्यू मिडिल क्लास क्या होगा, जिसका कम से कम 20 लाख रुपया एक साल में इनकम हो, उसको न्यू मिडिल क्लास के अंदर में डाला गया है। और ऐसे छः लाख तैतीस हजार लोग हैं। कितना है? छः लाख तैतीस हजार लोग, ठीक है। ये ध्यान में रखना, ये पूरा मैंने डाटा यहाँ पे रख दिया, ये सारे डाटा को आपको ध्यान में रखना है। ओके, चलते हैं। The sixth India Brazil South Africa women's forum, ठीक है, women's forum meeting chair by whom. देखिए इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका IBSA, इनके बीच में वुमेन्स फोरम का मीटिंग हुआ, ठीक है, जिसमें महिलाओं के एम्पावरमेंट की बात की गई, महिलाओं को हर एक क्षेत्र में बढ़ाने की बात की गई। ये मीटिंग हुआ, ये मीटिंग की अध्यक्षता किसने किया? तो स्मृति ईरानी, स्मृति ईरानी ने किया। और जितने हो आईबीएसए वुमेन फोरम का स्थापना 2007 में हुआ था। ये जितने भी इन चारों कंट्री के अंदर जो आवाज़ है, जो महिलाओं की जो आवाज़ है उसको बढ़ाने के लिए कि सब सुने इस आवाज़ को, जो कुछ इशू उनका हो, कुछ प्रॉब्लम हो, उनकी एम्पावरमेंट की बात करेगा ये IBSA। समझ रहे बात को, IBSA, ठीक है। ये था इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका के। देखिए ये दमरस एल्वेस ये ब्राजील की तरफ से थे, ये अफ्रीका की तरफ से। ओके, चलते हैं। ये बहुत ही अच्छा सवाल है, इस सवाल को आपको समझना है। ये सवाल कैसा है, ये सवाल को ध्यान समझना है। कह रहा है कि अप्रोप्रिएशन बिल के रिगार्डिंग कौन सा कथन सही है। ये जो विनियोग विधेयक है इसे संबंध में कौन सा कथन सही है। ये गवर्नमेंट को अगर कंसोलिडेटेड फंड से पैसा निकालना है तो ये बिल अगर पास होता है तो पैसा निकालता है, क्या बात है, सही है। सेकंड कह रहा है कि इसमें राज्यसभा की सिफारिशों को मानना अनिवार्य है, बताइए सही है। और हाँ, तीन दो ही है इसमें, बताना दोनों में से कौन सवाल सही, उत्तर सही होगा। One two, both one and two, neither one and two. तो इस सवाल का उत्तर होगा वन। ये एप्रोप्रिएशन बिल से हम कंसोलिडेटेड फंड जो हमारा संचित निधि है उससे जब भी पैसा निकालना हो सरकार को, जब भी पैसा निकालना हो कोई फाइनेंशियल ईयर के लिए, तो हमें ये एप्रोप्रिएशन बिल पास करवाना पड़ता है, ठीक है, लोकसभा के अंदर। लोकसभा के अंदर पास होगा और राज्यसभा के अंदर चला गया तो राज्यसभा का अगर उसे देगा या ना देगा ये, और ये चीज को मानना भी मानना ये डिपेंड करता है राज्यसभा के ऊपर, नहीं मानेगा जरूरी नहीं है अगर तो इसलिए इसमें सिफारिश का कोई जरूरत नहीं था। ये सवाल का उत्तर होगा, ठीक है। एप्रोप्रिएशन बिल अगर बात कर लेते हैं, आर्टिकल दो सौ छब्बीस, दो सौ छियासठ में क्या है? संचित निधि। आर्टिकल दो सौ छियासठ में संचित निधि है। ये आप सारे चीज़ों को समझ रहे हो क्या चीज़ें हैं कि लोकसभा के अंदर जितना भी व्यय करना है, मैदान के अंदर व्यय करना है, मांग करना है, या मतलब कंसोलिडेटेड फंड, कंसोलिडेटेड फंड जो है आर्टिकल दो सौ छियासठ, इससे पैसा निकालना है तो आपको ये बिल पास करना पड़ेगा। विनियोग विधेयक जिसको बोलते हैं अप्रोप्रिएशन बिल। ओके, ये अच्छा, ये संचित निधि क्या होता है? इसके अंदर जितने भी राजस्व प्राप्त होते हैं या ऋण उधार से प्राप्त होने राजस्व होते हैं, ये सारे इसके अंदर में जमा होते हैं। ओके, संसद द्वारा विनियोग विधेयक, ओके, या तो अनुपूरक अनुदान, ठीक है, अनुपूरक अनुदान, ये दोनों ग्रांट, ये चाहे तो फिर विनियोग विधेयक करके ही इस विधि से राशि निकाल सकते हैं। ओके, जितने भी संवैधानिक पदाधिकारी जैसे कि जितने भी लोग हैं उनका वेतन इसी निधि दिया जाता है। इसको आपको समझ में, इसे, इसे ऐसे व्यय को क्या बोलते हैं? भारित व्यय। इसे क्या बोलते हैं? भारित व्यय बोलते हैं। समझ रहे बात को? इसके लिए लोकसभा मतदान होता है और उसको पास होना जरूरी है। अगर नहीं पास हुआ, लोकसभा मतदान और नहीं पास हुआ तो सरकार गिर जाएगी। ऐसा ये कंसोलिडेटेड फंड का मतलब ये मुद्दा है। ये विनियोग विधेयक अब पास हो चुका है, इसलिए न्यूज में भी है। ठीक है, अप्रोप्रिएशन बिल आपको ध्यान होना चाहिए। अप्रोप्रिएशन बिल क्या है, क्या प्रक्रिया मैंने बता दिया। पहले लोकसभा, फिर राज्यसभा का, राज्यसभा के पास जाएगा, राज्यसभा अगर इसमें देगा या ना देगा, इस चीज को मानने के लिए लोकसभा बाध्य नहीं है। फिर उसके बाद राज्यसभा के बाद, राज्यसभा के बाद प्रेसिडेंट के पास जाएगा और विनियोग विधेयक पास हो जाएगा। ठीक है, बफरिंग नहीं होगा, बफरिंग नहीं होगा। Okay, who has been appointed as the chairman of Stop TB Partnership Board? ये स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के चेयरमैन के रूप में किसे अपॉइंट किया गया? यह स्टॉप टीबी पार्टनरशिप क्या है? तो ये स्टॉप टीबी की बात करेंगे तो पहला बात देखिए, ये स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड की बात करेंगे तो ये इसकी हेडक्वार्टर की बात करते हैं पहले जिनेवा। ये टीबी के रोकथाम, ट्यूबरक्लोसिस जो है इसके रोकथाम के लिए आप समझ सकते हैं, इसके इरेडिकेशन के लिए, इसे एकदम पूरा जड़ से मिटा देने के लिए इसकी स्थापना हुई है। और इसमें वो ऐसे वैसे कंट्री हैं जो, जो जहाँ पे टीबी का ज़्यादा प्रकोप है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि वर्ल्ड में, ये ध्यान रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, वर्ल्ड में ये लक्ष्य रखा गया कि 2030 तक पूरे टीबी को हटा दिया जाए और इंडिया के अंदर 2025 तक। सवाल आ सकता है कि टीबी के को उन्मूलन का जो लक्ष्य है कब तक रखा गया इंडिया के अंदर 2025 तक और वर्ल्ड के अंदर 2030 तक, ये आपको बताना चाहिए। ठीक है, तो इसके होंगे डॉक्टर हर्षवर्धन स्वास्थ्य मंत्री हैं जो इसके चेयरमैन के रूप में इस पर नियुक्त किया गया है। Doctor Harshvardhan, Ajay Mathur international solar alliance, Vijay Sampla S C S T commission, ये आपके सामने है। ठीक है, तीन देखिए स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड ओके, ये इसलिए इनको किया गया है क्योंकि इंडिया ने बहुत ही ज़बरदस्त रूप से काम किया है ट्यूबरक्लोसिस को इरेडिकेटिंग करने के लिए और 2025 तक जो इन्होंने टारगेट रखा है इस टारगेट को अचीव करने के लिए, ठीक है। ये ये जुलाई 2021 से शामिल हो जाएंगे और तीन साल तक इनका कार्यकाल होगा डॉक्टर हर्षवर्धन का, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। हाल ही में किस पक्षी के संरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कम वोल्टेज की ट्रांसमिशन लाइन, ट्रांसमिशन लाइन जो देखते हैं बड़ा बड़ा टावर लगा रहता है, तो ये इसको बोलते हैं ट्रांसमिशन लाइन। तो बोला इसमें आप इस जो कम कम क्षमता वाला इसको आप अंडरग्राउंड कर दीजिए कुछ कुछ क्षेत्रों में, गुजरात, महाराष्ट्र, ठीक है, इन क्षेत्रों में बोला गया, गुजरात और महाराष्ट्र वाले क्षेत्रों में, इन क्षेत्रों में बोला गया, ओके, हरियाणा वाले क्षेत्रों में बोला गया कि देखिए जो ट्रांसमिशन लाइन है उसको नीचे कर दीजिए और जो हाई पावर ट्रांसमिशन लाइन है उस पर आप बर्ड डाइवर्टर, बर्ड डाइवर्टर एक, एक यंत्र होता है जिससे कि पक्षियां डाइवर्ट, पक्षियां यहाँ पर नहीं आती है, वो घूम जाती है, डाइवर्ट हो जाती है। तो ये किस पक्षी के लिए, किस पक्षी के संरक्षण के लिए, तो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ये पक्षी है जो इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड है, इंडेंजर्ड पक्षी मतलब कि खतरे के कगार पे इसका विलुप्त होते जा रहा है धीमा धीमा, तो बहुत ज्यादा संख्या में इन क्षेत्रों में इनका मौत हुआ है इन चीजों के प्रॉब्लम से, इन लाइन के कांटेक्ट में होने से इनका बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम हुआ है। तो इसलिए सरकार सुप्रीम कोर्ट ने बोला भाई कि अंदर कर लो या तो फिर उस पर बर्ड डाइवर्टर लगा दो। ये देख सकते हो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, सुना मैंने बात को, ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है। तो आज का करंट अफेयर यहीं पे समाप्त होता है। ओके, आज अब हिस्ट्री के हम थोड़ा सा बातों कर लेते हैं, हिस्ट्री के थोड़ा सा कुछ चीज़ों को कर लेते हैं। तो आज हमारा हिस्ट्री में बहुत ही एक नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला है। आपको पता होना चाहिए ब्रिटिश का इंडिया में किस तरह से ब्रिटिश इंडिया में कॉन्क्वेस्ट किए हैं, ब्रिटिश इंडिया के अंदर किस तरह से पावरफुल हुए, हम उन सारे चीज़ों को देखेंगे। British conquest in India, Bharat में ब्रिटिश का किस तरह से कॉन्क्वेस्ट हुआ, तो आपको ये पता होना चाहिए कि East India Company, East India Company already Surat, Madras, मैंने बताया आपको सूरत। अभी हम कौन, अभी हम कॉन्क्वेस्ट की बात करें, किसके पढ़, क्या पढ़ रहे हैं हम, कॉन्क्वेस्ट पढ़ रहे हैं। तो आपको पता होना चाहिए सूरत, मद्रास, बॉम्बे और कलकत्ता, यहाँ पर और छोटे-छोटे जगहों पर ये ऑलरेडी फैक्ट्री बना चुकी थी, East India Company already factory बना चुकी थी, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। सत्रह सौ सत्रह में, सत्रह सौ सत्रह में फर्रुखसियर, कौन भाई, फर्रुखसियर, ठीक है। ये 1717 में फर्रुखसियर ने एक फरमान जारी किया। मैंने बताया था फर्रुखसियर ने फरमान क्यों जारी किया था, क्योंकि इसका कोई इलाज कर दिया था, एक ब्रिटिश डॉक्टर था, इसको खुश होके इसने फरमान जारी कर दिया, बोला जाओ free trade, duty free trade करो, ड्यूटी फ्री ट्रेड करो, कोई पैसा नहीं लगेगा। इसने दस्तक दिया, बोला इस दस्तक का इस्तेमाल करिए, जहां दस्तक दिखाइए हमारे पूरे मुगल क्षेत्र में, ये मुगल क्षेत्र में अगर आप समझ सकते हैं कि उसमें मुगल के अंदर में पूरा आधा, ऑलमोस्ट पूरा इंडिया था, और ड्यूटी फ्री ट्रेड करिए, कोई बोलने वाला नहीं, ठीक है। समझ बात को। देखिए थोड़ा सा हम देखेंगे इस चीज़ को, थोड़ा सा एक बैकग्राउंड जाएंगे कि 1705 में, ये बंगाल की तरफ जा रहे हैं, 1705 की अगर हम बात करते हैं कि औरंगजेब, औरंगजेब ने मुर्शिद कुली खान, ठीक है, क्या था, मुर्शिद कुली खान, इसको वहां का बना दिया जाता है गवर्नर ऑफ बंगाल। देखो बंगाल पहले मुगल के अधीन था, तो औरंगजेब जब तक था सत्रह सत्रह सौ पाँच तक, उसके बाद सत्रह सौ सात में तो अंग्रेज खत्म होता है, लेकिन यहाँ पे गवर्नर बनाता है मुर्शिद कुली खान को। ओके, मुर्शिद कुली खान क्या काम करता भाई, ये काम करता है कि जो Capital ढाका, पहले Capital क्या था बंगाल का, ढाका, वहां से करता है मुर्शिदाबाद। कहाँ करता है, मुर्शिदाबाद। समझे बात को। जैसे ही औरंगजेब का डेथ होता है 1707 में, ये अपने आप को स्वतंत्र घोषित करता है, इंडिपेंडेंट बंगाल अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देता है औरंगजेब के मरने के बाद। आप समझ सकते हैं कि ये टोटली रूप से ये अब मुगल के अधीन नहीं रहा, ठीक है। उसमें टोटली आप समझ सकते हैं, उस समय जब तक औरंगजेब था जब तक तो था, लेकिन औरंगजेब के मरने के बाद आपको पता होना चाहिए कि decline of Mughal, Mughal empire का यहाँ के बाद पतन स्टार्ट होता है। पतन मृत्यु के बाद मुगल एम्पायर इतना तरह से विघटित होता है, हम इस चीज को पढ़ेंगे तो कमजोर देखते हुए ये इंडिपेंडेंट स्टेट बनाता है किसको, बंगाल के, ठीक है, बंगाल को। अब देखिए मुर्शिद कुली खान की अगर बात करते हैं, ठीक है, 1735 में बिहार भी इसके अंदर शामिल हो गया, ठीक है, बिहार को इसके अंदर शामिल कर दिया गया। ओके, इसके बाद मुर्शिद कुली खान के बाद अगर बात करेंगे सुजाउद्दीन, सुजाउद्दीन आता है। ओके, जो मुर्शिद कुली खान का दामाद होता है सुजाउद्दीन, ये इसका बेटा सरफराज खान। इसके बाद कौन आता है, हम बंगाल पढ़ेंगे तब तो इसको चीज को देखेंगे, बंगाल पढ़ेंगे तो इसको डिटेल से पढ़ेंगे। लेकिन अभी हम क्या पढ़ रहे हैं कि ब्रिटिश कैसे कैसे पावरफुल हुए, हम इन चीजों को देखने वाले हैं, ठीक है। हम जैसे जैसे हम रिलेट करके पढ़ रहे हैं ना, उस तरह से रिलेट करके पढ़िए, तब चीजों को समझ पाइएगा। ओके, शुजाउद्दीन के बाद सरफराज आएगा, सरफराज खान जो सत्रह सौ उनचालीस से सत्रह सौ चालीस तक, ये सत्रह सौ सत्ताईस से सत्रह सौ उनचालीस तक, ओके, और ये सत्रह सौ पैंतीस में बिहार शामिल हो चुका था, ठीक है। अब देखिए सरफराज खान के बाद आता है अलवर्दी खान। कौन? अलवर्दी खान, ये सत्रह सौ चालीस से सत्रह सौ छप्पन, ठीक है। जब तक अलवर्दी खान रहता है, जब तक सब कुछ सही चलते रहता है, जैसे ही अलवर्दी खान का डेथ होता है, इसका ग्रैंडसन, इसका पोता, बहुत ही कम उम्र में, बहुत ही कम उम्र में सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला बनता है सत्रह सौ छप्पन में। उसका उसमें उम्र रहता है तेईस साल। कितना था? तेईस साल। बहुत ही जवान रहता है, इसके अंदर जोश भरा है। ये अब देखो बच्चा, दिमाग तो बच्चा वाला रहेगा ना, बहुत जल्दी गुस्सा आना, बहुत ज्यादा आक्रामक रहना, कुछ भी कर सो चाहे कुछ भी हम कर देंगे। सिराजुद्दौला बनता है भाई। और देखो ध्यान रखिएगा, सिराजुद्दौला बनेगा। अब देखो अंग्रेज को प्रॉब्लम क्रिएट करे, क्रिएट करेगा। अंग्रेज को बोलेगा तुम ये नहीं करो, तुम ये नहीं करो, अंग्रेज करेगा। इन दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होगा और यही कॉन्फ्लिक्ट जाके सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी का बैटल में जाके खत्म होता है। तो सिराजुद्दौला बहुत ही जवान, तेईस साल का उम्र, ये बहुत ही इस तरह का आदमी जिसका मूड कभी भी तुरंत कोई भी परिवर्तन कर दे, कोई भी कुछ समझा दे, ये समझ जाएगा। ओके, ये देखिए नवाब, ये तो है क्या नवाब, नवाब ऑफ बंगाल। देखिए चीजों को समझिएगा। अब देखिए थोड़ा सा बैकग्राउंड देखते हैं कि आखिर सत्रह सौ सत्तावन का जो युद्ध हुआ है, प्लासी का बैटल हुआ कैसे। देखिए सोलह सौ इक्यावन में हुगली में स्थापना किया अपना फैक्ट्री, हुगली बंगाल में अपना फैक्ट्री स्थापित कर लिया था अंग्रेजों ने। सोलह सौ अंठानवे में पता होना चाहिए आपको, कोलकाता का स्थापना कर दिया तीन जगह को मिला के, और यहाँ पर सिक्सटी परसेंट ऑफ ट्रेड, जितना भी ट्रेड इनका होता था उसमें साठ परसेंट ट्रेड बंगाल से होता था। ओके, ये चीजें अब इसके अंदर बहुत ही जबरदस्त रूप से यहाँ रिसोर्सेज भी हैं, यहाँ बहुत अच्छे तरीके से अंग्रेज इस पूरे कोलकाता वाला एरिया को लूट रहा है, ये पूरे बंगाल वाला एरिया को लूट रहा है। यहाँ से पूरा आप समझ सकते हो कि फैक्ट्री हर जगह स्थापित कर रहा है। अब ये क्या हुआ, देखिए ध्यान, पहले हम बात कर लेते हैं कि कुछ नवाब के जलने वाले लोग या बोल सकते हैं कि उनके दुश्मन, शौकत जंग, घसीटी बेगम, ये नाम आपको सुनने को मिलेगा, घसीटी बेगम, ठीक है। ये आपको ज्यादा मतलब बस आपको सुनने को मिलेगा। और इधर से अंग्रेज, अंग्रेज क्यों था भाई, इसको समझना है। अंग्रेज क्यों था, अंग्रेज आके कर क्यों चिढ़ा, अंग्रेज ने ऐसा क्या, सिराजउद्दौला ने ऐसा क्या किया, देखिए चीजों को समझिए। मिस यूज ऑफ दस्तक, मैंने क्या बोला था कि सत्रह सौ सत्रह, सत्रह सौ सत्रह में, अभी जस्ट मैंने बताया ना, 1717 में फर्रुखसियर ने फरमान जारी किया, दस्तक दिया। दस्तक एक तरह का पास होता था, ये पास को दिखाइए और ड्यूटी फ्री ट्रेड करिए। अब अंग्रेज इस दस्तक का इतना ज्यादा मिसयूज करने लगा, ये क्या करता, अपने तो ट्रेड कर ही रहा है, खुद तो ट्रेड कर ही रहा है, इस दस्तक को भी बेच दे रहा है लोगों के बीच में, और, और भी लोग हैं वो इस दस्तक का उपयोग करके पूरे बंगाल में फ्री ट्रेड कर रहा, फ्री व्यापार कर रहा, और उस आदमी से पैसा ले रहा है अंग्रेज। अब जब पूरा हर जगह फ्री ट्रेड होगा तो रेवेन्यू कहाँ से जनरेट होगा बताइए, जनरेट होगा नहीं होगा। तो सबसे बड़ा कारण पहला था कि इसने दस्तक का बहुत ही जबरदस्त रूप से मिसयूज किया, बहुत जबरदस्त रूप से मिसयूज किया दस्तक का। चिढ़ गया सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला क्या हो गया, चिढ़ गया। सेकंड भाई क्या है, अब एक फोर्ट विलियम, मैंने बोला फोर्ट विलियम की स्थापना हुई, फोर्ट विलियम की स्थापना कलकत्ता में कर चुका था। अब इस फोर्ट विलियम को फोर्टिफाइंग कर रहा था, मतलब ये चारों तरफ से इसको दूरीकृत किया जा रहा था, और जैसे होता है कि सैनिक उनिक रखना, एक तरह सब समझ सकते हैं कि सैनिक भी रखेगा, चारों तरफ से बाउंड्री उंड्री कर दे, एक तरह से आप समझ सकते हो कि यहाँ पर दूरी, दूर, फोर्टिफाइंग का काम हो रहा था। किसका काम हो रहा था, फोर्टिफाइंग का। और किसी के, किसी के राज्य में आप रहिएगा और वहां पर अपने सैनिक रखिएगा, फोर्टिफाइंग करिए, अपना दुर्ग रखिएगा, तो प्रॉब्लम तो होगा ना वहाँ के राजा को, वहाँ के राजा को तो प्रॉब्लम होगा, कहीं रे साल कहीं ना हमें ही प्रॉब्लम क्रिएट कर दे, बाद में हमें ही हटा दे। तो इस चीज को लेके प्रॉब्लम हुई। बोला, क्या बोला भाई कि तुम फोर्टिफाइंग मत करो, प्रिवेंट किया कि अंग्रेज, जो इंग्लिश को बोला, अंग्रेज को बोला कि तुम फोर्ट विलियम को फोर्टिफाइंग मत करो, मत करो, मना कर रहे हैं नहीं करो। अंग्रेज बोला हम करेंगे, अंग्रेज बोला हम करेंगे। सिराजुद्दौला तो और भी गुस्सा, बच्चा था, अभी इसका दिमाग उतना काम कर नहीं रहा, गुस्सा आ जाएगा। क्या करता है ये गुस्सा के अटैक कर देता है ब्रिटिश का एक फैक्ट्री मतलब ब्रिटिश का एक कोठी पे अटैक करता है। कहाँ? कासिम बाजार। कासिम बाजार में एक कोठी था, था ब्रिटिश लोग का, वहां पे अटैक करता है। और फोर्ट विलियम, साथ ही साथ फोर्ट विलियम को भी कैप्चर करता है। समझ रहे हैं बात को? फोर्ट विलियम को भी जीत गया और कासिम बाजार को भी कर लिया। अब देखिए बात को समझिएगा। और ये अटैक करने के बाद जो अंग्रेज है ना, अंग्रेज भाग के कहाँ भाग जाता है? अंग्रेज अंग्रेज भाग जाता है फुल्टा द्वीप। फुल्टा द्वीप बहुत ही गंदा जगह था उस समय के मामले में बात करेंगे। अंग्रेज जैसे यहाँ से हारता है तो अंग्रेज यहाँ से भाग जाता है, फुल्टा द्वीप पे आके शरण ले लेता है, यहाँ पे आके रुक जाता है। अब रुक के भागा नहीं, अंग्रेज का क्या था, अगर पीछे हुआ है तो समझिए कि वो अटैक करने वाला, जबरदस्त रूप से अटैक करने वाला है, क्योंकि अंग्रेज हार नहीं मानता था। इस चीज को ध्यान में चाहिए, इनके पास इतना अच्छा सैनिक था, ये तो हमेशा युद्ध में हराते ही। आपको मैंने बताया था कैसे एंग्लो मैसूर और एंग्लो कर्नाटका बार में, सॉरी फ्रेंच और कर्नाटक बार में, फ्रेंच और एंग्लो बार में किस तरह से जीत हासिल हुआ था, ठीक है। अब देखिए ये तो फुल्टा द्वीप भाग के शरण ले लिया, फुल्टा द्वीप में जाकर अभी रुका हुआ अंग्रेज। अब देखिए थोड़ा सा अब मैं बताने वाला हूँ, एक इसके समय में एक बहुत ही बड़ा घटना के बारे में जिक्र किया था, ब्लैक होल ट्रेजेडी। अंग्रेज अंग्रेज राइटर ही, अंग्रेज हिस्टोरियन ही इस चीज को बारे में बोलते हैं कि ब्लैक होल ट्रेजेडी होता है, जिसमें क्या किया था कि बहुत सारे अंग्रेज को इसने पकड़ के एक रूम था, एक रूम था, छोटा रूम था, उसमें सबको पैक कर दिया। इसमें हवा हवा जाने का कहीं भी कुछ एरिया नहीं था, कोई भी लाइट जाने का नहीं था, इसमें बंद कर दिया था, तो बहुत सारे लोगों का इसमें जान चला गया था। ऐसे ब्रिटिश हिस्टोरियन लिखते हैं। ये सही नहीं है, कहा नहीं है, क्योंकि उस समय के जितने भी कंटेम्प्रेरी राइटर्स रहे हैं उसमें कहीं ने भी जिक्र नहीं किया है इस घटना का, केवल ब्रिटिश राइटर ने ही किया है। तो ब्लैक होल ट्रेजेडी सही था नहीं था, इस चीज को नहीं समझा, लेकिन ऐसा था कि ब्लैक होल ट्रेजेडी हुआ तो इससे भी अंग्रेज गुस्सा, इससे अंग्रेज गुस्सा, अंग्रेज को दस्तक नहीं दे रहा था, अंग्रेज यहाँ दस बोल रहा है, मना मना कर रहा तो ये अंग्रेज गुस्सा है, और सिराजुद्दौला अलग गुस्सा। अब ये जो फोर्ट विलियम को जीतता है ना और कासिम बाजार को अटैक करने के बाद, अंग्रेज जो इंडियन होते हैं बहुत ज्यादा खुश, पता होना चाहिए कोई चीज तो सेलिब्रेट करने लगते हैं, सेलिब्रेट करना भी चाहिए, बहुत ही जबरदस्त रूप से सेलिब्रेट करते हैं। अब चीजों को समझिएगा, इतना जबरदस्त रूप से सेलिब्रेट करते हैं, ये भूल जाते हैं कि अंग्रेज फुल्टा द्वीप में जाके छुप गए। इनको लगता रहता अंग्रेज भाग के डर गया हमसे, बच्चा था अभी उतना ज्यादा था नहीं, इसको कोई भी मैनिपुलेट कर सकता था, ठीक है। और ये पूरा अच्छा से सेलिब्रेट करते रहता, ध्यान नहीं देता। लेकिन वहां पर भाई ध्यान रखिएगा, रॉबर्ट क्लाइव आ गया। कौन आ गया? रॉबर्ट क्लाइव को बुलाया था। रॉबर्ट क्लाइव तो समझ लीजिए अगर आ गया तो ये तो जीतेगा ही जीतेगा। रॉबर्ट क्लाइव आ जाता है और समझ लीजिए बात को, रॉबर्ट क्लाइव के आने के बाद होता है क्या चीज, चीजों को समझिएगा क्या होता है हमारा। तो देखिए पहले बात ध्यान रखिएगा, रॉबर्ट क्लाइव आएगा पहले, संधि कर लेगा, अलीनगर की संधि। देखिए प्लासी के युद्ध के पहले ये संधि हुई है, प्लासी के युद्ध के पहले ये संधि हुई है, आपको ध्यान में होना चाहिए। बहुत ज़्यादा को ऐसा लगता है कि प्लासी के युद्ध के बाद संधि हुई, लेकिन प्लासी के युद्ध के पहले होती है अलीनगर की संधि, क्योंकि युद्ध तो पहले हो चुका है ना कासिम बाजार में और फोर्ट विलियम के पास 9 फेब सत्रह सौ सत्तावन में। इसमें अलीनगर की संधि रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच में होता है और इसमें परमिशन देता है भाई। देखो रॉबर्ट क्लाइव बहुत ही जबरदस्त आदमी था ना, ये परमिशन तो ले ही लेगा, इसने अनुमति ले लिया कि जाइए दुर्गीकृत करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप फोर्ट विलियम को दुर्गीकृत करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ पैसा वैसा लिया होगा और सिक्के भी ढालिए, सिक्के भी ढालिए। मतलब ये हुआ कि जितने भी बंगाल के अंदर जो भी सिक्के ढाले जाते थे वो ढालने का काम अंग्रेज करेगा। इतना ऑर्डर मिल गया अलीनगर की संधि में। फुलटा द्वीप में भाग गया था, वहां पर से भगाया नहीं, छोड़ दिया, ध्यान नहीं दिया। अब देखिए यही अंग्रेज, यही अंग्रेज 23 जून सत्रह सौ सत्तावन। अब देखो ये अलीनगर की संधि करता है, कुछ दिन तक रहता है, चीजों को भापता है कि देखो इसके दरबार में रहता है, इसके दरबार में भेजता है अपने अपने लोगों को, दरबार के अंदर देखो जाके कौन इस राजा के खिलाफ रहता है। तो कुछ ऐसे ऐसे लोग मिलते हैं, कुछ ऐसे ऐसे लोग मिलते हैं जो मीर जाफर को धोखा देने के लिए तैयार हो जाते हैं थोड़े से चंद लालचों के लिए, और वही जाके आगे सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध में, सत्रह सौ सत्तावन प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला का बहुत जबरदस्त हार होता है। इस चीज को हम कल देखेंगे, कल के वीडियो में कि बैटल ऑफ प्लासी कैसे कैसे हुआ और कैसे कैसे जीतता है। बैटल ऑफ प्लासी देखेंगे एंड बैटल ऑफ बक्सर कल के वीडियो में हम देखने वाले हैं। इससे आपका कोई भी प्री का एग्जाम हो उससे कैसे भी सवाल आएगा तो आपको लिख पाइएगा कल के वीडियो में अगर आप देखते हैं तो। Battle of Plassey and battle of Buxar. चलिए session को समाप्त करते हैं हम, ठीक है, धन्यवाद।